दोस्तों अगर आप भी फेसबुक पेज पे या फेसबुक प्रोफाइल पे काम कर रहे हो, उस पर चाहे आप REELS अपलोड कर रहे हो चाहे वीडियोज अपलोड कर रहे हो, और उनके ऊपर सही से अगर व्यूज़ नहीं आ रहे, व्यूज़ की प्रॉब्लम आ रही है, तो दोस्तों इस VIDEO को प्लीज़ लास्ट तक देख लेना। एक्चुअली क्या है, मेरे पास एक कमेंट भी आया था कि हम अपने Facebook Page की Cateogary kaise select कर सकते हैं। ये फ्रेंड्स सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, चाहे आप फेसबुक प्रोफाइल पे काम कर रहे हो उसका turn on professional mode on करके, या फेसबुक पेज पे। अगर आप लोगों ने उसकी Cateogary ही सेलेक्ट सही से नहीं कर रखी तो यार फेसबुक का एल्गोरिथम उसको समझ ही नहीं पाएगा। चाहे आप कितने ही कंटेंट अपलोड कर लो, आपके जो कंटेंट है किन व्यूअर्स को रिकमेंड करना है, किन के पास भेजना है।
बात तो सही है। <laughs> दौड़ा।
तो दोस्तों बहुत शानदार VIDEO होने वाला है। अगर आप लोगों को अभी तक ये नहीं पता तो प्लीज़ इस VIDEO को देखिए, मैं बताता हूँ आपको डिटेल से कि प्रॉपर तरीके से Cateogary kaise select कर सकते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, जैसे ही मैं अपनी मोबाइल की स्क्रीन पे चलता हूँ, सबसे पहले ये फेसबुक, मैं अपनी प्रोफाइल ओपन करके बता रहा हूँ। सबसे पहले तो मैं इसमें आप लोगों को ये बता देता हूँ कि इसका turn on professional mode on करेंगे तो ही हम इससे अर्निंग कर सकते हैं। जैसे ही उसकी प्रोफाइल पिक्चर पे क्लिक किया, आपको नीचे ऑप्शन दिख रहा होगा टर्न ऑफ प्रोफेशनल मोड, मैंने ये ऑन कर रखा है। अगर आप लोगों ने ऑन नहीं कर रखा तो यहाँ से टर्न ऑन प्रोफेशनल मोड का ऑप्शन दिखाई देगा, उसको आप टर्न ऑन कर लेना, तो ही दोस्तों आप इससे अर्निंग कर सकते हो फेसबुक प्रोफाइल से। इसको तब तक आप नहीं करोगे तो आप अर्निंग नहीं कर सकते। जैसे ही बैक चलते हैं, अब मैं बता देता हूँ इसकी Cateogary kaise select करते हैं, तब आप इसका turn on professional mode on कर लोगे। ये देखो, जैसे इस थ्री डॉट पे क्लिक किया और अब आप लोगों को एक ऑप्शन दिख रहा होगा यहाँ पे सेटिंग्स का। मैं पहले फेसबुक प्रोफाइल की बता देता हूँ सेटिंग करना, फिर जो Cateogary select करना और फिर फेसबुक Page की बात करेंगे। ये देखो, उसमें ऊपर तो नॉर्मल से ही ऑप्शंस थे। अब देखो इसके अंदर जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है, ये देखो प्रोफाइल डिटेल्स। यार कम से कम आप फेसबुक को तो बताओगे आप किस तरीके के कंटेंट अपलोड करोगे, तो ही वो अपने एल्गोरिथम को यूज करके उनको उस हिसाब से व्यूअर्स के पास रिकमेंड करेगा। जैसे ही Cateogary पे Select किया, आप देखो एडिट में, इसमें फेसबुक की तरफ से ऑलरेडी बहुत सारी कैटेगरीज दी हुई है, आप देख सकते हो actor, artist, blogger, chef, comedian, gamer, musician, photographer. अगर आप इनमें से किसी Cateogary पे काम करते हो तो दोस्तों यहाँ से Select कर लेना, इसके नाम से भी पता चल रहा है। अब बहुत सारे क्या होता है डिजिटल क्रिएटर, देख देख के एक दूसरे का डिजिटल क्रिएटर ही Select कर लेते हैं। दोस्तों डिजिटल क्रिएटर कोई प्रॉपर Cateogary नहीं होती, ना प्रोफाइल के ऊपर ना पेज के ऊपर। इसके बारे में बताऊंगा। अगर एक्टर हो, जैसे कोई एक्टिंग से रिलेटेड आप वीडियोज अपलोड करते हो, एक्टर Select करिए, गेमिंग से करते हो तो गेमर, म्यूजिशियन, फोटोग्राफर। और अगर जिस Cateogary पे मान लो आप काम करते हो और आपको नहीं मिल रही यहाँ पे, तो मैं बता देता हूँ यहाँ पे जैसे सर्च कर, मान लो जैसे आपकी कोई शॉप है या किसी तरीके का कोई बिजनेस है, वहां से प्रमोट करना चाहते हो अपनी प्रोफाइल से, तो इस तरीके से आप देख सकते हो। यहाँ पे जैसे मैंने बिजनेस लिखा है, just B U I S N, इस तरीके से आप यहाँ पे अपने हिसाब से सर्च करिए, जो भी Cateogary से आप काम करना चाहते हो बड़ी इजीली यहाँ से Select कर सकते हैं। मैंने सिर्फ आपको एक प्रोसीजर बताया है। जैसे मान लो मैं इसमें लिख देता हूँ, ये शॉपिंग से जैसे कोई बिजनेस से रिलेटेड प्रमोट करना चाहता है, अपनी दुकान है या शॉप है, तो इस तरीके से देख सकते हो आप यहाँ पे shopping services, shopping district, automotive repair shop, जो भी आप यहाँ पे सर्च करोगे बड़ी आसानी से यहाँ पे आ जाएगा, उसको Select करिए। अब देखो मैंने जैसे डिजाइनर Select की हुई है, तो अब मैं आपको बता देता हूँ इसके अंदर जो मैं Cateogary Select करना चाहता हूँ, ये देखिए आप लोगों को दिख रहा होगा यहाँ पे, जैसे ये आर्टिस्ट ले लेता हूँ मैं एग्जाम्पल के लिए, ये सिर्फ मैं आपको करके बता रहा हूँ, बाकी आपको अपने हिसाब से करना है। यहाँ पे बड़ी इजीली आप देख सकते हो ये आर्टिस्ट वाली Cateogary Select हो चुकी। यार इन चीज़ों को अगर आप नहीं करोगे तो सही में आप REELS अपलोड करते रहो, वीडियोज अपलोड करते रहो, कोई ज़्यादा अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाओगे। अब देखो यहाँ कॉर्नर में एक लोगो दिख रहा होगा, मैं यहीं से बता देता हूँ फेसबुक पेज पे कैसे स्विच कर सकते हैं। ये मेरे चार पांच पेज आप लोगों को दिखाई दे रहे होंगे, मैं किसी भी एक पेज में जाके बता देता हूँ उसकी Cateogary वहां से कैसे Select कर सकते हैं। जैसे ही मान लो उस पेज को मैंने ले लिया और अब आप लोगों को एक ऑप्शन दिख रहा होगा थ्री डॉट का, जस्ट इसके ऊपर क्लिक करिए। फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा knowledgeable VIDEO होने वाला है, अगर आप लोगों ने अब तक ये नहीं कर रखा तो प्लीज़ इसको कर लो। इसमें एक ऑप्शन दिख रहा होगा सेटिंग एंड प्राइवेसी, नीचे भी है, ऊपर से भी आप देख सकते हो एक सेटिंग्स का ऑप्शन। जैसे ही उस पर क्लिक करते हैं, और ये चीज़ें बहुत सारे लोगों को पता भी होगी, बहुत सारों को नहीं भी पता होगा। जैसे ही पेज सेटिंग पे क्लिक किया, अब देखिए आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा यहाँ पे। ये सबसे पहले तो मैं ये बता देता हूँ, ये नाम का है। अपने फेसबुक पेज का अगर नाम चेंज करना चाहते हो तो यहाँ से बड़ी इजीली कर सकते हैं। मैंने आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए चीज़ बता दी है। अब देखो दोस्तों इसके अंदर ये प्राइवेसी, यहाँ से जाके हमें अपनी Cateogary Select करनी है Facebook Page की। यार फेसबुक तभी तो समझ पाएगा कि आप किस तरीके के कंटेंट अपलोड करोगे, किस तरीके के नहीं करोगे। जैसे ही उस पर क्लिक किया, अब देखिए बड़ी इजीली यहाँ पे दिख सकता है आपको Cateogary का ऑप्शन है। मैंने आर्ट्स एंड एंटरटेनमेंट Select की हुई है। जैसे ही एडिट पे क्लिक करते हैं, अब बहुत सारे क्या होते हैं अपनी मूवीज की क्लिप अपलोड करते हैं और Cateogary Select की हुई है कुछ भी मतलब गलत तरीके से। मैं आपको मूवी की क्लिप अगर अपलोड करते हो तो उसकी Cateogary बताता हूँ प्रॉपर तरीके से क्या होती है। सबसे पहले तो देखो जिस तरीके से वहां Cateogary थी, यहाँ पे भी वही Cateogary है, actor, comedian, designer, digital creator. ये एक और बात बता रहा हूँ, बहुत सारे लोग ये डिजिटल क्रिएटर Select करके रखते हैं, चाहे वो मूवी की क्लिप अपलोड कर रहे हो चाहे कुछ भी। ये दोस्तों उसकी प्रॉपर Cateogary नहीं होती, ये ऐसे ही बता रखा है लोगों ने डिजिटल क्रिएटर Select करो, ये गलत है अगर आप मूवीज की क्लिप अपलोड करते हो तो। ये देखो इसके अंदर मैं बता देता हूँ, चाहे आप कॉमेडी की REELS अपलोड करते हो या मूवी की क्लिप अपलोड करते हो, कुछ भी, इसके अंदर आपको लिखना है एंटरटेनमेंट इस तरीके से। अब मैं बता देता हूँ आप लोगों को नहीं पता, जो मूवीज की क्लिप के लिए होती है या कोई REELS है, आप इस तरीके से कोई मूवी के छोटे शॉर्ट्स वीडियोस डालते हो, इसमें आपको बहुत सारी ये एंटरटेनमेंट से रिलेटेड दिख रहा होगा, आर्ट्स एंड एंटरटेनमेंट, ये आपको ये Cateogary Select करनी है। अगर आप मूवीज की क्लिप अपलोड करते हो या वीडियोस अपलोड करते हो तो दोस्तों ये प्रॉपर Cateogary होती है आपके Facebook Page की। बहुत सारे यार इस तरीके से करके रखते हैं, कैसे जिसने बता दिया डिजिटल क्रिएटर Select कर रखा है या उन्हें कोई Cateogary ही Select नहीं कर रखी। ये देखो जैसे मैंने आर्ट्स एंड एंटरटेनमेंट चूज कर लिया, यहाँ पे बड़ी इजीली आप इसको देख सकते हो। यार ये करनी सही बता रहा हूँ बहुत ही ज़्यादा जरूरी होती है। अब मैं थोड़ी सी इनके बारे में और इंपॉर्टेंट चीज़ें आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूँ। ये नीचे तो आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए बता दिया, आप एड्रेस वगैरह अपना फ़ोन नंबर चेंज कर सकते हो वहाँ से। दोस्तों सही में ही अगर आप फेसबुक प्रोफाइल का turn on professional mode on करके अर्निंग करना चाहते हो या फेसबुक पेज से अर्निंग करना चाहते हो और अपने नए फेसबुक पेज को जल्दी से ग्रो करना चाहते हो, क्योंकि मैंने खुद ने भी देखा है बहुत सारे नए क्रिएटर्स होते हैं, वो क्या करते हैं पेज बना लेते हैं या कुछ भी, और दोस्तों उसमें Cateogary बहुत ज़्यादा या तो Select ही नहीं करते या गलत Select करके रखते हैं और वो वीडियोज अपलोड करते हैं, REELS अपलोड करते हैं, ना ही उनके ऊपर व्यूज आते हैं, ना ही कोई अच्छे खासी वायरल होते हैं। क्योंकि यार जब तक आप फेसबुक को नहीं बताओगे कि आप किस तरीके के कंटेंट अपलोड करोगे, समझो मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। अगर आप नए क्रिएटर तो इस बात को ध्यान से सुनो यार, फेसबुक को तो कम से कम बताओगे, उसका एल्गोरिथम तभी तो समझ पाएगा कि आप किस तरीके के कंटेंट अपलोड करोगे, एंटरटेनमेंट से रिलेटेड करोगे या कॉमेडी से रिलेटेड या गेमर से, उसको बताओगे तो ही वो अपने हिसाब से अपने एल्गोरिथम को यूज करके आपके वीडियोज को, REELS को आगे रिकमेंड करेगा पब्लिक तक, व्यूअर्स तक। और दोस्तों अगर वो रिकमेंड ही नहीं करेगा, मान लो आपने Cateogary ही गलत Select कर रखी है, अब जैसे मान लो आपने कुकिंग की Cateogary Select कर रखी है और उसके ऊपर आप डाल रहे हो गेमिंग से रिलेटेड या कुछ भी इस तरीके, तो वो लोग उसको देखने में इंटरेस्टेड नहीं होंगे और वो उनको देखेंगे नहीं। इसी वजह से दोस्तों आपके फेसबुक आपके पेज की रीच डाउन कर देता है और फिर धीरे धीरे ऐसा टाइम आता है कि आपके चाहे कितने ही वीडियोज अपलोड कर लो, कितनी ही REELS अपलोड कर लो, उनके ऊपर व्यूज नहीं आते, यही दस पाँच बीस व्यूज आके रह जाते हैं।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
जो जो जितने जितने जो भी नए क्रिएटर हैं फेसबुक के ऊपर दोस्तों, जो जो चीज़ें मैंने बताई है इनको प्लीज़ आज से ही कर लो अगर आप लोगों ने नहीं कर रखी। और अब मेरी आदत है जाते जाते मैं हमेशा बहुत एक अच्छी टिप्स दे के जाता हूँ अपने जो भी व्यूअर्स हैं, जो भी मेरे दोस्त मुझे देख रहे हैं। अगर आप फेसबुक पेज पे काम कर रहे हो तो दोस्तों सही बता रहा हूँ, अगर नया फेसबुक पेज है, मैं पहले बहुत सारे वीडियोस में बता चुका, उसके ऊपर स्टार्टिंग में लॉन्ग वीडियोस कभी मत अपलोड करना। मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, अगर आप अपने फेसबुक पेज को जल्दी से ग्रो करना है, उसके ऊपर स्टार्टिंग में दस दिन, पंद्रह दिन, बीस दिन सिर्फ और सिर्फ आपको अपनी REELS अपलोड करनी है, चाहे वो दस सेकंड की हो, चाहे पंद्रह सेकंड की हो, एक मिनट से कम की होनी चाहिए। अगर स्टार्टिंग में आप दस दिन पंद्रह दिन REELS अपलोड करोगे तो आपके फेसबुक पेज को बहुत जल्दी से बूस्टअप मिलेगा। फेसबुक उसको ज़्यादा रिकमेंड करता है क्योंकि REELS क्रिएटर्स को वैसे भी फेसबुक बहुत ज़्यादा उनको रिकमेंड करता है। इस तरीके से जब आपके पंद्रह बीस दिन आप REELS अपलोड कर लो, सत्तर अस्सी REELS आपकी हो जाए, फिर उसके ऊपर स्टार्ट कर देना आप लॉन्ग वीडियोज अपलोड करना चाहे तीन मिनट का तो कम से कम आपको VIDEO अपलोड करना ये, और पहले ही बता के चल रहा हूँ, उससे कम का मत करना, और पाँच मिनट से ज़्यादा का भी नहीं होना चाहिए नए फेसबुक पेज पे। इस तरीके से दोस्तों आप अपने फेसबुक पेज को बहुत जल्दी से ग्रो कर सकते हो। एक तो ये Cateogary Select करना बहुत ज़्यादा जरूरी होती है, और दूसरी टिप्स मैंने आप लोगों को जो बताई है, अगर आप अपने नए फेसबुक पेज पे काम कर रहे हो तो उस पर सिर्फ और सिर्फ स्टार्टिंग में REELS ही अपलोड करना, ना कि लॉन्ग वीडियोज। अब दोस्तों जाते जाते यही कह रहा हूँ, अगर आप इस VIDEO से कुछ भी आप लोगों को सीखने को मिला हो और आपको कुछ नया सीखने को मिला और आपको लगा हो हाँ मैंने कोई अच्छी चीज़ आप लोगों के साथ शेयर की है जो शायद आप लोगों को नहीं पता थी, तो दोस्तों इस VIDEO को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। फ्रेंड्स मिलते हैं किसी अच्छे VIDEO में, तब तक के लिए सीखते रहिए, ध्यान रखिए, Best of luck.